देखिए, आम आदमी पार्टी का बहुत बड़ा आधार भारत में है, जयपुर में है, राजस्थान में अर्चित गुप्ता जी, संगीता जी और इनकी पूरी टीम आज यहाँ आई है कार्यालय में। और समर्थन तो पहले ही इंडिया गठबंधन में है ये लोग और लगातार लगे हुए हैं। जहां पर congress पार्टी लड़ रही है वहां congress पार्टी का समर्थन आम आदमी पार्टी कर रही है और जहां पर आम आदमी पार्टी लड़ रही है उसका समर्थन congress पार्टी कर रही है। ये भारत की आवाज को मजबूत करने के लिए बड़ा गठबंधन हुआ इंडिया गठबंधन। आप जानते हैं इस वक्त केजरीवाल जी को अरेस्ट किया गया, उसका बड़ा रिएक्शन पूरी कंट्री में। पूरी कंट्री के लोग मानते हैं कि एक चीफ मिनिस्टर को बेवजह बंद करना, टारगेट करके बंद करना, ये करप्शन के खिलाफ जो जंग लड़ रहे हैं उन लोगों के ऊपर बहुत बड़ी कार्रवाई है। congress और आम आदमी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी, जितनी देश की पार्टियों ने मिलकर इंडिया गठबंधन बनाया है, वो सब इस तरह की गिरफ्तारियों का विरोध करते हैं। हम सब उन मुद्दों पर लड़ रहे हैं जो आम आदमी की आवाज को मजबूत करते हैं। आप जानते हैं गांव-गांव में बहुत बुरे हालात, हर झोंपड़ी से रोने की आवाज आ रही है। भूखे, गरीब, परेशान, महंगाई से त्रस्त लोग कहाँ जाए। Bjp मुद्दों से ध्यान हटाकर election जीतना चाहती है। आज ही प्रधानमंत्री जी को मैं सुन रहा था, बार बार कह रहे हैं दस साल में तो मैंने सिर्फ ट्रेलर दिखाया, पूरी पिक्चर बाकी है। भाई साहब मारोगे क्या पूरे देश को? ट्रेलर में ही लोग रो रहे हैं। ये ट्रेलर इतना भारी है तो पूरी पिक्चर के बाद देश का क्या होगा? दे क्या दिया ट्रेलर में? और खुद पहली बार ऐसा देखा मैंने जब कोई प्रधानमंत्री खुद का नाम लेकर कहता है modi गारंटी, modi गारंटी। क्या भाई साहब, कौन सी गारंटी? गारंटियां तो फेल हो गई। बहुत जबरदस्त पेट्रोल डीजल की महंगाई बढ़ी है, आम आदमी दुखी है, रोजगार मिल नहीं रहा। एमएसएमई कानून में दो व्यक्ति यदि बिजनेस कर रहे हैं, यदि 45 दिन में क्लियर नहीं किया तो सरकार ये कह रही है, Bjp की सरकार, कि हम तीसरा आदमी बीच में घुसेगा और वो 30% टैक्स हम वसूल कर लेंगे। पर ऐसे कानून कभी बनते हैं इस देश में? क्या पूरी दुनिया में लोग उधार में बिजनेस करते हैं। बीच में सरकार आ गई, कह रही है 50 करोड़ के नीचे जो लोग बिजनेस करते हैं दो लोग, यदि 45 दिन में उधार क्लियर नहीं हुआ तो हम 30% टैक्स लगा देंगे। तो देश कैसे चलेगा? और जो बड़े उद्योगपति हैं उनके ऊपर कोई कानून नहीं है। आप 15 लाख करोड़ से ज्यादा उद्योगपतियों का माफ कर चुके हैं, किसान का कर्जा आप माफ नहीं करते हैं। हर एक घंटे में 4 नौजवान आत्महत्या कर रहे हैं। राजस्थान में जो इनकी सरकार है Bjp की, वो तो धुआं ही धुआं छोड़ रही है। ऊपर हेलीकॉप्टर उड़ता रहता है, दिन भर धुआं छोड़ता है, शाम को उतरता है, काम जीरो। 3 महीने में 3 पैसे का टेंडर नहीं किया।
और जो पार्लियामेंट का मेंबर होता है loksabha का, वो आपके सुख दुख का साथी होता है। पार्लियामेंट में ऐसा एमपी होना चाहिए जो आपका फोन उठा सके, फोन पर बात कर सके, जो आपके घर पहुंच सके, आपके मोहल्ले में पहुंच सके, आपसे बात करने के बाद तुरंत एक्शन लेकर आपके साथ खड़ा होकर परिवार का सदस्य बनकर काम कर सके और आपके सुख दुख में हाथ बांट सके। ये तो ये कह रहे हैं एमपी को मत देखो, कैंडिडेट को मत देखो, तो वो सुख दुख कैसे पूरा होगा वोटर का? आप तो डायरेक्ट हमारे नेता को और हमारे निशान को देखो और वोट दे दो, तो भाई साहब फिर देश कैसे चलेगा? एक आदमी जिसकी आंख में शर्म होगी, जो शख्सियत होगा, एमपी होगा, तो उसको कोई भी आदमी फोन करेगा तो बात तो करेगा, वो किसको फोन करे? प्रधानमंत्री जी तो फोन नहीं उठाएंगे, इनके मुख्यमंत्री भजनलाल जी का और वसुंधरा जी का ही नहीं उठाते, हमारा कहां से उठाएंगे? और वो डायरेक्ट वोट मांग रहे हैं। तो ये देश में डेमोक्रेसी को खत्म करने की साजिश हो रही है। सारी पार्टियां एकजुट है, साधन उनके पास जबरदस्त है, हमें एक भी साइट नहीं मिल रही है, हम प्रचार नहीं कर पा रहे क्योंकि Bjp ने सारी साइटें रोक दी। उनके पास पैसा बहुत ज्यादा है, लेकिन मैं ये महसूस कर रहा हूं पिछले चार पांच दिन से जो लोगों का रेस्पॉन्स है वो दिन पर दिन इतना तेजी से बढ़ रहा है। अब पता चल रहा है कि लोग सरकार पर डिबेट कर रहे हैं, प्रधानमंत्री पर डिबेट कर रहे हैं कि कितना कितना झूठ बोला गया इन दस सालों में, कितने झूठे मुद्दे उठाए गए, बीएसएनएल बर्बाद क्यों हो गया, क्यों बीएसएनएल के अस्सी हजार टावर इन्होंने जियो को दे दिए और जियो उसका किराया ले रहा है बीएसएनएल के अस्सी हजार टावर का। बीएसएनएल के कर्मचारी बर्बाद हो गए, बीएसएनएल खत्म हो गया, बीएसएनएल थ्री जी पर अटका हुआ है, जियो फाइव जी पर आ गया, टावर बीएसएनएल का मजे कर रहा है जियो। रेलवे में बुजुर्गों को कंसेशन मिलता था, सीनियर सिटीजन, वो सीनियर सिटीजन का कंसेशन आपने खत्म कर दिया। आपने किसी को कुछ नहीं दिया। जो congress की पुरानी योजना मुफ्त राशन हम देते थे अस्सी करोड़ लोगों को, वो ही आप दे रहे हो। जब आप सत्ता में आए तो कहा नरेगा बंद करूंगा, मुफ्त राशन बंद करूंगा क्योंकि मैं रोजगार दूंगा। आपने कुछ किया ही नहीं। दो सौ चौवन लाख करोड़ का कर्जा दस साल में modi सरकार ने लिया है। और मनमोहन सिंह जी तक जितने प्रधानमंत्री बने, नेहरू जी से लेकर मनमोहन सिंह जी तक, चाहे वो राजीव गांधी थे, चाहे इंदिरा गांधी, चाहे अटल बिहारी वाजपेयी जी, मनमोहन सिंह जी तक सबने चौवन लाख करोड़ रुपए कर्जा लिया और अकेले इन्होंने दो सौ चौवन लाख करोड़ रुपए कर्जा लिया। गया कहां पैसा?
आप भी चुनाव लड़ रहे हैं जयपुर शहर से, किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रहे हैं?
मुद्दा एक ही है, जो आपके सुख दुख में आपके साथ खड़ा होकर चौबीस घंटे दरवाजे या खुला रखकर आपकी loksabha क्षेत्र के कामों को पूरा कर सकता हो, जो आपकी आवाज को सुनकर बहाना करने की बजाय आपके साथ खड़े होकर आपका काम करवा सकता हो, जो देश की और अपनी loksabha की आवाज loksabha में उठा सकता हो, जो किसी की गुलामी नहीं करे, जनता के मुद्दों को समझे, जनता की आवाज को समझे और कुछ कर पाए, ऐसा एमपी बनना चाहिए। एमपी ऐसा नहीं बनना चाहिए जो नारे लगाए सिर्फ पार्टी के।
देखिए, सेंट्रल लीडरशिप ने पहले ही तय कर लिया था कि अब की बार का चुनाव जो है वो आम आदमी पार्टी, congress और पूरा इंडिया गठबंधन इकट्ठा होकर चुनाव लड़ेगा। पूरा भारत चुनाव लड़ रहा है, पूरा इंडिया चुनाव लड़ रहा है। आज देश के अंदर जिस तरीके से माहौल है, क्या समझ में आ रहा है कि आने वाले समय में वोट डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर वोट डालने नहीं दिया जाएगा। ये चुनाव, मैं तो ये कहता हूँ, ये चुनाव अगली बार वोट डालने के लिए चुनाव है, डेमोक्रेसी को जिंदा रखने के लिए चुनाव है, जमहूरियत जिंदा रहे इसके लिए चुनाव है। कि आज अब देखिए पहले किस तरीके से नोटबंदी करके चुनाव जीता गया और अब की बार नेताबंदी करके और खातेबंदी करके चुनाव जीता जा रहा है। जैसा कि अभी प्रताप जी भाई साहब ने बताया कि साइटें नहीं मिल रही है, पैसा नहीं है लगाने के लिए होर्डिंग बैनर। आज जगह जगह पे Bjp के होर्डिंग बैनर इतने देखने को मिल रहे हैं जिसकी लिमिट नहीं है। आज ही एक मित्र कह रहा था कि चुनाव जैसा माहौल नहीं दिख रहा। माहौल दिखेगा कैसे? केवल एक पार्टी चुनाव लड़ रही है, Bjp. अब की बार Bjp के सामने जनता चुनाव लड़ रही है और मुझे लगता है कि पहली बार जयपुर की जनता को एक ऐसा व्यक्ति मिला है जो कि संसद में जाकर के जयपुर की जनता को बुलंद आवाज बुलंद कर पाएगा। आज से पहले आप देखिए कितने सांसद रहे, किसी का नाम ही नहीं पता आपको, और जो गए हैं वो जाकर के loksabha में सोया करते थे। आज स्थिति है, जयपुर की जनता को समझना पड़ेगा, सुख दुख के साथी तो हैं जो हैं ही, पर जयपुर के मुद्दे को अगर loksabha में जाके बुलंद करना है तो प्रताप सिंह जी से अच्छा उम्मीदवार जयपुर की जनता को नहीं मिल सकता है। और वोट अब की बार जयपुर की जनता को अगली बार वोट देने के लिए करना है, एक ईमानदार व्यक्ति को वोट देना है जो व्यक्ति 24 घंटे दरवाजे खुले रख करके जनता की सेवा कर रहा था और आगे भी करता रहे। प्रताप सिंह जी की आवाज को बुलंद करना है, जो कि अगर प्रताप सिंह जी की आवाज बुलंद होगी तो जयपुर की आवाज दिल्ली में बुलंद होगी।